नमस्कार, समाचार इंडिया में आपका स्वागत है। मैं हूं भारत कोठियाल। बात करेंगे बिजनौर की, जहां बेरोजगारी का आलम इतना है कि युवा अब इच्छा मृत्यु की बात कर रहे हैं। 2017 में पुलिस आरक्षी भर्ती परीक्षा में पास अभ्यर्थियों ने आज कलेक्टर में प्रदर्शन कर एक ज्ञापन एसडीएम सदर को राष्ट्रपति के नाम सौंपा। छात्रों ने प्रदर्शन कर नियुक्ति पत्र की मांग की। नियुक्ति पत्र न मिलने पर छात्रों ने राष्ट्रपति से इच्छा मृत्यु की गुहार लगाई है। कलेक्ट्रेट में प्रदर्शन करने आए पुलिस आरक्षी के छात्रों ने बताया कि 2013 के सपा सरकार में 41,610 पदों के लिए आवेदन निकला था। इन पदों पर 22 लाख अभ्यर्थियों ने परीक्षा भी दी थी, जिसमें से इस परीक्षा में 11,786 अभ्यर्थी पास हुए थे। इस संबंध में अभ्यर्थियों ने हाईकोर्ट में रिट भी डाली थी, जिसमें चयनित अभ्यर्थियों को हाईकोर्ट के आदेश पर अगस्त 2018 में चिकित्सा परीक्षण के लिए बुलाया गया था। सभी प्रक्रिया पूरी होने के बाद भी आज तक अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र नहीं दिया गया है। अगर हम सभी छात्रों को नियुक्ति पत्र नहीं दिया जाता तो हम राष्ट्रपति से इच्छा मृत्यु देने की मांग करते हैं।
है आपका?
हिमांशु कुमार।
हिमांशु कुमार जी, आप लोग यहाँ पे आज कलेक्ट्रेट में धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, क्या पूरा मामला है?
मामला ये है कि ये 2013 में पुलिस की आरक्षी भर्ती निकली थी, तब से जो है 2015 तक इसके जो स्टेप हैं वो क्लियर हो गए थे। तब से इसका कुछ कोर्ट का मैटर फंसा हुआ था, तो कोर्ट का ये फैसला आ गया है 2017 में। तो तब से इन लोगों ने जो भी स्टेप बचे हुए थे, जैसे मेडिकल हम लोगों का बचा हुआ था तो वो कंप्लीट हो गया है। अभी क्या है ना, अभी हमारी जो मांग है केवल नियुक्ति को लेकर है, क्योंकि हमारा सारे स्टेप क्लियर हो गए हैं। जो प्री मेंस परीक्षा थी वो भी हो गया है लिखित, और जो फिजिकल था वो भी हो गया है, मेडिकल परीक्षा भी पास हो गई है। तो अभी हमारी मांग केवल नियुक्ति को लेकर है। सरकार पिछले साल सितंबर 2018 में ये मेडिकल जो है क्लियर हो गया है, तब से जो है अभी तक हमें कोई नियुक्ति पत्र नहीं मिला है।
अच्छा, अगर आपको जल्द नियुक्ति पत्र नहीं मिलता तो आप क्या मांग कर रहे हैं?
इसके लिए हमारी सरकार से मांग है कि या तो हमें मौत दे या जो है हमें हमारा ज्वाइनिंग लेटर दे, नियुक्ति पत्र। ठीक है।
क्या नाम है मैडम आपका?
रेशम।
रेशमा जी, आप जो है यहाँ पे बैठी हैं कलेक्ट्रेट में धरना प्रदर्शन करने को लेकर, क्या मामला है?
हमने 2013 में यूपीपी 2 फॉर्म भरा था और अभी तक नियुक्ति पत्र नहीं मिला। 2 रिटर्न क्लियर किए हैं फिजिकल, मगर नियुक्ति पत्र नहीं मिला। तो
अगर नियुक्ति पत्र आप लोग को जल्द नहीं मिलता है तो आप लोग क्या करेंगे?
इच्छा मृत्यु।
कोर्ट के आदेश को 2 साल हो चुके हैं।
इस रिपोर्ट में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए जुड़े रहे समाचार इंडिया के साथ। खबर से लेकर असर तक। नमस्कार।